हेलो फ्रेंड्स, वेलकम. आज के वीडियो में मैं आपको princess cut kurti की cutting बताऊंगी बहुत ही इजी वे में। इस तरह आप अपनी princess cut kurti की cutting बहुत आसानी से कर सकते हैं। चलिए शुरू करेंगे। तो ये मेरे पास ढाई मीटर का कपड़ा है और ये एक प्रिंटेड फैब्रिक है और इसे मैंने सबसे पहले बिल्कुल बीचों बीच से फोल्ड करके इस तरह मोड़ लिया है। अब मैं इसकी cutting करूंगी यहाँ बीच से। ये देखिए, cutting करके मैंने इस ढाई मीटर के कपड़े को दो बराबर पीसेस में काट लिया है। अब इस एक पीस से मैं बैक साइड काटूंगी बाद में और पहले हम फ्रंट साइड की cutting कर लेते हैं। तो जो प्रिंसेस कट है वो मैं सिर्फ आगे की साइड दूंगी, इसलिए मैं इसकी cutting अलग-अलग कर रही हूँ। तो इस पीस को मैंने इस तरह बीच से फोल्ड कर लिया है और ये देखिए ये साइड खुला हुआ है। अब हम मार्किंग शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम लेंथ मार्क कर लेते हैं। तो इस कपड़े की लेंथ है 50 इंच। तो जितनी भी लंबी आपको कुर्ती बनानी है आप उसमें तीन इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए। तो मुझे यहाँ 47 इंच लंबी कुर्ती बनानी है तो मैंने 50 इंच लंबा कपड़ा लिया है। तो नॉर्मल कुर्तीज़ में हम हमेशा दो इंच प्लस करते हैं, पर प्रिंसेस कट में आप तीन इंच प्लस कर लीजिए। और इस कपड़े की विड्थ है 44 इंच, तो इसे मैंने फोल्ड किया है तो ये 22 इंच की विड्थ का हो गया है। तो जितना भी आपके कपड़े की अर्ज है, विड्थ है, उसे आप पूरा ले लें और इस तरह बीच में से फोल्ड कर लें। अब इस फोल्डेड साइड से हम मार्किंग शुरू करेंगे। तो सबसे पहले शोल्डर की मार्किंग करेंगे। तो जितना भी आपका शोल्डर है उसके आधे पे मार्क कर दीजिए। मेरा है पंद्रह इंच, तो मैंने यहाँ साढ़े सात इंच पे निशान लगाया है। साढ़े सात इंच नीचे ही मैंने आर्म होल की लाइन दी है और इस तरह साढ़े सात इंच लंबी एक लाइन खींच ली है। अब इस जगह पे हम चेस्ट का measurement करेंगे। तो जितना भी आपका चेस्ट का measurement है उसे आप चार से डिवाइड करें और उसमें एक इंच प्लस कर लें और यहाँ पे निशान लगा दें। अब आधा इंच नीचे मैंने शोल्डर ड्रॉप दिया है, तीन इंच की नेक की विड्थ ली है और इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह मिला दिया है। अब यहाँ शोल्डर पॉइंट से नीचे की तरफ चौदह इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ हमारा कमर का नाप आएगा। तो जितना भी आपका कमर का नाप है उसे आप चार से डिवाइड करें और उसमें एक इंच प्लस कर दें और निशान लगा दें। अब इस चेस्ट लाइन से हम नीचे की तरफ चौदह इंच पे निशान बनाएंगे और यहाँ हम अपने हिप्स का measurement करेंगे। तो जितना भी आपके हिप्स का measurement है उसे चार से डिवाइड करें और उसमें एक इंच प्लस कर दें और यहाँ निशान लगा दें। ये हमने निशान दे दिया है। अब हम यहाँ पे मार्जिन का निशान लगाएंगे। तो नॉर्मली कुर्ती में हम हमेशा डेढ़ इंच या दो इंच का मार्जिन देते हैं, लेकिन princess cut kurti में हमेशा आप आधा इंच बढ़ा के मार्जिन दें। तो मैं डेढ़ इंच की मार्जिन देती हूँ, तो मैं यहाँ पे आधा इंच बढ़ा के दो इंच पे मार्किंग कर रही हूँ।
क्योंकि जब हम प्रिंसेस कट काटते हैं और उसकी सिलाई करते हैं तो आधा इंच सिलाई में दब जाता है। तो ये आधा इंच लेना बहुत ज़रूरी है, इस स्टेप को आप बिल्कुल ना भूलें। बस princess cut kurti में हमें इसी बात का ध्यान देना होता है measurement के टाइम पे। और अब हम इन सब निशानों को इस तरह मिला लेंगे। तो पहले हम फिटिंग के मार्किंग्स को मिला लेते हैं और अब हम ये बाहर मार्जिन के मार्किंग्स को इस तरह मिला लेंगे। ये देखिए, ये मार्किंग्स हो गई हैं। अब इस पॉइंट को हम सीधा नीचे की तरफ इस तरह ले जाएंगे। तो ये हम ए लाइन कुर्ती बना रहे हैं, इसलिए हम इसे इस तरह ले जाएंगे। अगर आप स्ट्रेट कुर्ती बना रहे हैं तो इस तरह सीधा ले जाएं इंच टेप को और सीधी लाइन लगा दें। यहाँ मैं ए लाइन कुर्ती बना रही हूँ तो इसलिए मैं इसे इस तरह ए शेप में नीचे तक ले जाऊंगी और मार्क कर दूंगी। ये हमने मार्किंग कर दी है। अब यहाँ नीचे की तरफ हम तीन इंच ऊपर निशान दे के गोलाई देते हैं, पर princess cut kurti में हम जब सिलाई करेंगे उस वक्त ये गोलाई देंगे, अभी नहीं देंगे। अब हम आर्म होल की मार्किंग कर लेते हैं। तो इस कॉर्नर से डेढ़ इंच की लाइन खींचिए, इस लाइन का आधा लीजिए और निशान लगा लीजिए। अब इन पॉइंट्स को मिलाते हुए इस तरह गोलाई दे दीजिए। तो ये हमारे बैक आर्म होल की measurement हो गई है। यहाँ पे हम फ्रंट आर्म होल की मार्किंग नहीं दे रहे हैं क्योंकि फ्रंट आर्म होल की cutting भी हम सिलाई के वक्त ही करेंगे। अब हम प्रिंसेस लाइन की measurement शुरू करेंगे। तो ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले आपको शोल्डर से नीचे की तरफ अपने बर्स्ट पॉइंट का निशान लगाना है। तो जहाँ पे भी आपका बर्स्ट पॉइंट आता है उससे आप यहाँ पे लगा लीजिए। तो स्टैंडर्ड साइज़ टेन या टेन एंड हाफ होता है। अगर आप थोड़े लंबे हैं, लार्ज साइज़ है, तो आप इलेवन तक दे सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और अगर आप स्मॉल साइज़ के हैं तो आप इसे नौ इंच तक रख सकते हैं। तो यहाँ मैंने टेन एंड हाफ पे निशान दे दिया है और इस तरफ से हम चार इंच को नापते हुए निशान लगाएंगे इस तरह। अगर आप साइज़ स्मॉल हैं तो आप साढ़े तीन तक भी निशान लगा सकते हैं। कि ये हमारा बर्स्ट पॉइंट बन गया है। अब इस पॉइंट से नीचे की तरफ हम एक स्ट्रेट लाइन खींचेंगे कमर तक। तो इसके लिए भी हम पहले यहाँ से नाप लेते हैं, चार इंच ही होना चाहिए क्योंकि ऊपर भी हमने चार इंच ही निशान दिया था। और ये देखिए इस तरह इन दोनों पॉइंट्स को एक स्ट्रेट लाइन दे के मिला लेंगे। अब हम ऊपर का कर्व बनाएंगे तो उसके लिए हम इस आर्म होल की लाइन को नापेंगे और एक इंच नीचे से कम कर देंगे। तो जितना भी आपका यहाँ पे आर्म होल की लाइन है उसमें से एक इंच को कम कर दीजिए और अब इन दोनों पॉइंट्स को हल्की सी गोलाई देते हुए मिला लीजिए। बहुत ज़्यादा गोलाई मत दीजिएगा। ये देखिए इस तरह हल्की हल्की गोलाई दे के मिला लें और ये हमारा प्रिंसेस लाइन बन चुका है। आधा इंच आगे की तरफ हमने फ्रंट आर्म होल का कर्व भी दे दिया है।
अब हम इस पॉइंट को सीधा बॉटम पार्ट पे मिलाएँगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ से 9 इंच पे निशान लगाया है। आप 10 इंच तक निशान लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ 9 इंच पे निशान लगाया है और इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह मिला लेंगे स्ट्रेट लाइन देखिए। ये हमने लाइन मिला दी है और हमारी प्रिंसेस लाइन तैयार है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। तो पहले हमने बैक आर्म होल काटा है। जैसा कि मैंने बोला था, फ्रंट आर्म होल अभी हम नहीं काटेंगे, हम स्टिचिंग के बाद काटेंगे। अब हम साइड की फिटिंग्स को काट रहे हैं। ये देखिए, नीचे तक हमने cutting कर ली है। शोल्डर ड्रॉप काट लीजिए और अब हम ये प्रिंसेस लाइन काट लेंगे। ये देखिए, हमारी cutting हो चुकी है। ये है हमारा फ्रंट पार्ट princess cut का। ये देखिए, ये साइड के दो पीसेस हैं। अब हम इसे साइड में रख देते हैं और अब हम बैक साइड की cutting करेंगे। तो बैक साइड का ये जो कपड़ा था, इसे भी मैंने इस तरह बीच से फोल्ड कर लिया है। सीधी साइड अंदर की तरफ है और अब हम यहाँ फोल्डेड साइड से measurement शुरू करेंगे। तो सेम उसी तरह पहले शोल्डर का आधा लेंगे। मैंने साढ़े सात इंच पे निशान लगा दिया है। साढ़े सात इंच नीचे ही मैंने आर्म होल की लाइन दी है। इस जगह मैंने अपने चेस्ट का measurement किया है। जितना भी आपका चेस्ट का measurement है उसे चार से डिवाइड करें और एक इंच प्लस कर लें। आधा इंच नीचे शोल्डर ड्रॉप दिया है, तीन इंच नेक की विड्थ दी है। इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह मिला लेंगे। अब यहाँ से चौदह इंच नीचे कमर की मार्किंग करेंगे। चेस्ट पॉइंट से चौदह इंच नीचे की तरफ जाके हिप्स की measurement लगाएंगे। अपने कमर की measurement को चार से डिवाइड करें और उसमें एक इंच प्लस कर दें। हिप्स के measurement को भी चार से डिवाइड करें और एक इंच प्लस कर दें और निशान लगा दें। अब इन तीनों पॉइंट्स को हम मिला लेंगे। तो ये हमारी फिटिंग का निशान हो गया। अब हम मार्जिन देंगे। तो यहाँ पे हमें आधा इंच एक्स्ट्रा नहीं लेना है, हम उतना ही मार्जिन लेंगे जितना हम अपनी रेगुलर कुर्ती में मार्जिन देते हैं। तो ये देखिए, मैंने डेढ़ डेढ़ इंच की मार्जिन दी है और इन तीनों पॉइंट्स को मिला दिया है। तो ये जो पीछे का साइड है इसे हमें रेगुलर कुर्ती की तरह काटना है, इसमें आधा इंच एक्स्ट्रा नहीं लेना है क्योंकि पीछे की तरफ हम प्रिंसेस लाइन नहीं दे रहे हैं, ये प्लेन बनेगा। अब हम इस पॉइंट को सीधा नीचे की तरफ ले जाएंगे इस तरह ए लाइन देते हुए। ये देखिए, ये लाइन लगा दी है। अब हम आर्म होल की मार्किंग करेंगे। तो इस कॉर्नर से डेढ़ इंच की लाइन खींचेंगे, इस आर्म होल लाइन का आधा लेंगे, निशान लगाएंगे और इन पॉइंट्स को मिलाते हुए गोलाई दे देंगे। ये हमारे बैक आर्म होल का निशान हो गया है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं।
ये देखिए cutting हमारी हो गई है बैक साइड की भी। तो ये हमारा बैक साइड भी कंप्लीट हो गया है। अब हम स्लीव्स की cutting कर लेते हैं। तो स्लीव्स के लिए मेरे पास ये साइड का बचा हुआ कपड़ा है जो कि चार पीसेस में है। ये देखिए इस तरह, और ज़्यादा कपड़ा इसमें बचा नहीं था तो मेरे स्लीव्स के बीच में कट आएगा तो मैं इसमें एक डिज़ाइन डाल दूँगी। तो ये देखिए इस कपड़े की लंबाई मैंने ली है नौ इंच और इसकी विड्थ मैंने ली है बारह इंच, तो इसमें मेरा दस इंच लंबा स्लीव्स बन जाएगा। अब इस तरफ से तीन इंच की मैंने गहराई ली है और इस तरह गोलाई दे दी है ऊपर तक। आधा इंच डीप एक और गोलाई देंगे, ये हमारे फ्रंट आर्म होल की measurement हो जाएगी। यहाँ से फिटिंग का निशान देंगे तो मैंने छः इंच की फिटिंग दी है, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है और इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह मिला दिया है। अब हम इसकी cutting कर लेंगे। पहले हम बैक साइड की cutting करेंगे। अब दो पीसेस को इस तरह उठाएंगे और फ्रंट के डेप्थ की cutting देंगे। तो ये देखिए इस तरह हमारे स्लीव्स की cutting भी हो चुकी है। तो इस वीडियो में मैंने सिलाई नहीं रखा है, सिर्फ cutting ही बताई है क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा बन जाता। अगले वीडियो में मैं आपको नेकलाइन और स्लीव्स के डिज़ाइन भी बताऊंगी और इसकी पूरी सिलाई भी बताऊंगी, तो आप नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलें। I hope आपको आसानी से princess cut kurti काटना आ गया होगा। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.